हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N one Android mobile phone में आप जो है password lock set कैसे कर सकते हैं और ये password lock जो है सेट करने के बाद कैसे काम करेगा, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है सिक्योरिटी का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सिक्योरिटी के इस पेज में नीचे की साइड आना है और यहाँ पर आपको स्क्रीन लॉक का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है अगले पेज में ये पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है सेट पासवर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है एक अपना पासवर्ड यहाँ पे सेट करना है, ठीक है। और ध्यान रखिए आपका पासवर्ड जो है फोर कैरेक्टर का कम से कम होना चाहिए। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है फोर कैरेक्टर्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप अगर फोर कैरेक्टर से कम यूज़ करेंगे तो आपका पासवर्ड जो है सेट नहीं होगा, ठीक है। आप फोर कैरेक्टर से ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, आप जो है काउंटिंग को भी यूज़ कर सकते हैं, आप अल्फ़ाबेट्स के जो लेटर्स हैं इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप इन दोनों को मिक्सअप करके भी पासवर्ड बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं रैंडमली इसे जो है वन टू थ्री फोर ये डाल देता हूँ रैंडमली, ठीक है। आप जो पसंद हो आपको वो डालना है। मैं इसे नेक्स्ट कर देता हूँ, नेक्स्ट करना है। अब आपको री एंटर करना है अपना पासवर्ड, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ रहा है। तो जो आपने पासवर्ड जो है एंटर करा था वो पासवर्ड आपको दोबारा से डाल देना है। अब इसके बाद आपको कंफर्म के बटन पर सेलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको इसे डन कर देना है, ठीक है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये password lock set होने के बाद काम कैसे करता है। जब आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को ऑफ करेंगे फिर स्क्रीन को ऑन करेंगे तो आपको जो है इस तरीके से ये password lock दिखाई देगा आपके फ़ोन पे लगा हुआ। तो आपने जो पासवर्ड यहाँ पर सेट किया था वो पासवर्ड आपको एंटर करना है और उसे राइट क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आपका फ़ोन जो है अनलॉक हो जाता है। तो ये password lock जो है सेट करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगा। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपको करना है क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो है सर्च सेटिंग में आपको स्क्रीन लॉक टाइप करना है, स्क्रीन लॉक, ठीक है। तो नीचे की साइड स्क्रीन लॉक लिखा हुआ दिखाई देगा, इसे सिलेक्ट करना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फोन आपको जो है डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को इस तरीके से हाईलाइट करेगा। इस सेटिंग को स्क्रीन लॉक को सिलेक्ट करने के बाद आप जो है नेक्स्ट पेज में password lock जो आप ईजिली सेट कर पाएंगे। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बता दिया है।